जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel unique medicine पर। और गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे bio D3 capsules के बारे में। दोस्तों, bio D3 capsules calcitriol capsules होते हैं जिनका इस्तेमाल विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए किया जाता है। तो गाइस, यूजेस की अगर हम बात करें तो इसका जो यूज़ है वो विटामिन डी के एक्टिव फॉर्म के तौर पर किया जाता है, जिसका यूज़ जैसे कि अलग अलग तरह की बीमारी जब किसी को हो जाती है तो इसके ट्रीटमेंट में इसका यूज़ डॉक्टर कराते हैं। जैसे कि हम बात करें कि ऑस्टियोमैलेशिया नाम की जब किसी को बीमारी हो जाती है तो इसमें क्या होता है कि व्यक्ति की जो हड्डियां हैं वो लचीली हो जाती हैं, हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और थोड़ा सा उन पर वजन पड़ता है, प्रेशर पड़ता है तो हड्डियां मुड़ने लगती हैं, हड्डियों में दर्द रहता है और इसके अलावा हड्डियों की और भी समस्याएं हो जाती हैं। तो गाइज़, ये मेडिसिन ये हड्डियों की समस्या को दूर करती है। छोटे बच्चों में आपने देखा होगा कि रिकेट्स नामक रोग हो जाता है, तो रिकेट्स की जो डिसीज़ होती है उसको ठीक करती है, जिसमें बच्चों की जो हड्डियां हैं हाथ पैरों की वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं या फिर लचीली हो जाती हैं और वो मुड़ने लगती हैं। तो गाइज़, इस तरह से ये मेडिसिन के बेनिफिट्स हो जाते हैं, यूजेस हो जाते हैं। इसके साथ ही जब किसी पेशेंट को ऑस्टियोपोरोसिस नाम की बीमारी हो जाती है, जिसमें हड्डियों की जो डेंसिटी है वो कम होने लगती है, हड्डियां जो है भुरभुरी होने लगती हैं और हड्डियां साथ ही हल्का सा प्रेशर पड़ने के साथ फ्रैक्चर हो जाती हैं, टूटने लगती हैं या फिर मुड़ने लगती हैं। हड्डियों की जो डेंसिटी है, घनत्व है वो कम होने लगता है, हड्डियां भुरभुरी होकर जो है क्रैक हो जाती हैं। तो ऐसी समस्या को ठीक करने के लिए ये कैल्सीट्रायल कैप्सूल्स काफ़ी यूज़ किए जाते हैं, डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। गाइस, इसके अलावा बोन्स की वीकनेस, बोन्स का पेन और बोन्स से रिलेटेड जो भी समस्या होती है उसको ठीक करती है। ब्लड में कैल्शियम लेवल जब कम हो जाता है तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन यूज़ करवाई जाती है। साथ ही किसी को क्रॉनिक किडनी डिसीज़ हो जाती है और जिसकी वजह से पैर जो है सूजने लगते हैं, वीकनेस लगती है पेशेंट को, भूख नहीं लगती है, डायरिया दस्त वगैरह लग जाते हैं और किडनी प्रॉपर वर्क नहीं करती है, तब भी डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन दी जाती है। दोस्तों, इसके अलावा विटामिन डी की कमी होने पर और साथ ही कुछ अन्य रोगों में भी डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इस मेडिसिन को यूज़ करा सकते हैं। तो ये पेशेंट की कंडीशन और डॉक्टर के एक्सपीरियंस पर काफ़ी डिपेंड करता है कि वो इस मेडिसिन का कब और किस तरह से यूज़ कराते हैं। तो सामान्य जो इसके यूजेस थे, जो नॉर्मल इसके जनरल यूजेस और बेनिफिट्स थे, उसके बारे में हमने जाना। अब हम बात करेंगे इसके डोज सेक्शन की। तो गाइस, डोज के केस में आपको हमेशा ध्यान रखना है कि डोज कभी भी खुद से नहीं लेनी है, सेल्फ मेडिकेशन आपको नहीं करना है गाइस।
जानकारी के हिसाब से अगर हम बात करें तो इसकी जो डोज़ है वो इनिशियली डोज़ 0.2 mcg यानी माइक्रोग्राम की मात्रा में डॉक्टर के द्वारा पेशेंट को दी जाती है। और ये जो कैप्सूल या टैबलेट है वो मॉर्निंग के टाइम दिया जाता है, जिससे कि इसके जो है बेनिफिट्स अच्छे मिल सकें और इसको खाने के बाद लेना होता है। दोस्तों अगर हम ड्यूरेशन की बात जानें, ड्यूरेशन को समझें तो ये पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है कि उसको कितनी प्रॉब्लम है। जनरली जो इसकी ड्यूरेशन होती है वो पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से होती है और इसका 1 महीने से लेकर 2 महीना या 3 महीना तक का जो है ट्रीटमेंट डॉक्टर दे सकते हैं। तो ये इसकी ड्यूरेशन की बात हो गई। गाइज इस मेडिसिन का अगर हम कंपोजिशन देखें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि इस bio D3 capsules के अंदर हर एक सॉफ्ट जेल कैप्सूल होता है जिसका कंटेंट रहता है कि इसके अंदर कैल्सीट्रायल इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग 0.25 माइक्रोग्राम की मात्रा में होता है। तो गाइज ये ध्यान रखना है, ये mg नहीं है, मतलब मिलीग्राम नहीं है, ये माइक्रोग्राम है। तो एक कैप्सूल का जो स्ट्रेंथ है वो 0.25 mcg होता है, जो कि ये इसकी स्ट्रेंथ को बताता है। गाइज मैक्लियोड्स का प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छी दवाई बनाने वाली कंपनी है और इनके और भी मेडिसिन है जो मार्केट में आप देख सकते हैं। तो ये अलग अलग मेडिसिन बनाती है। इस मेडिसिन का अगर हम फार्माकोलॉजिकल नाम देखें तो फार्माकोलॉजिकल नेम से आप इसको ले सकते हैं। जैसे कि अगर आप मेडिकल स्टोर पर जाते हैं तो आप उनको कैल्सीट्रायल कैप्सूल्स को कह के अगर मांगते हैं तो मेडिकल स्टोर वाले आपको ये bio D3 या फिर कोई दूसरा ब्रांड्स नेम से भी दे सकते हैं और साथ ही इसके जेनरिक नेम कैल्सीट्रायल के नाम से भी आपको दे सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना होता है कि जब भी मेडिसिन ख़रीदते हैं तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखें। साथ ही मेडिसिन की एक्सपायरी और MRP section को ज़रूर से चेक करें। तो इसकी अगर हम एक्सपायरी को देखें तो ये 4/2024 तक इसकी एक्सपायरी है। गाइज़ ये जो मेडिसिन है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की सप्लाई मेडिसिन है, मतलब सरकारी हॉस्पिटल्स के लिए है, not for sale, बिक्री के लिए नहीं है। तो कभी भी इस तरह के मेडिकेशन गलती से भी किसी मेडिकल स्टोर पर या किसी हॉस्पिटल में बिक्री के लिए नहीं रखे जाते हैं। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना है। और अगर हम इसका MRP जानें तो इसका जो MRP होता है वो 10 कैप्सूल्स का जो स्ट्रिप है ये आपको 100 रुपये से लेकर 150 रुपये तक मिल जाता है। तो ये ब्रांड वाइज जो है चेंज होता है MRP। तो जब भी आप कोई अलग अलग ब्रांड ख़रीदते हैं तो सबके MRP अलग अलग होते हैं। तो आपको जो भी सस्ता मिलता है तो आप ध्यान रखें कैल्सीट्रायल कैप्सूल के नाम से उसको ले लें, क्योंकि इस दवाई का जो कंपोजिशन रहता है वो सभी का सेम होता है और इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी सेम रहती है, तो दवाई सेम फ़ायदा करती है। तो ये इसकी इंफॉर्मेशन की बात हुई, MRP, doses section, ये सारी चीज़ें हमने जानी। बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो इस मेडिसिन को लेने के बाद कुछ एक साइड इफ़ेक्ट है, यानी कुछ ऐसे इफ़ेक्ट आ सकते हैं जो कि पेशेंट को नहीं आने चाहिए, यानी जो पेशेंट की बॉडी है वो उसके लिए क्या रिएक्ट करती है। तो गाइस मेडिसिन को लेने के बाद हो सकता है किसी के पेट में दर्द हो या उनको कमज़ोरी फील हो, या साथ ही जो मुंह का टेस्ट है वो बदला हुआ हो सकता है, मेटालिक जैसा टेस्ट आ सकता है, उल्टी मितली लग सकती है, कब्ज हो सकती है, पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन लग सकता है और इसके अलावा हेडेक वगैरह की प्रॉब्लम आ सकती है। दोस्तों अगर हम इसके सीवियर साइड इफ़ेक्ट की बात करें कि अगर किसी पेशेंट में बहुत ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता है तो वो क्या होगा, तो गाइज इसमें एनाफाइलेक्सिस रिएक्शन पेशेंट को आ सकते हैं सीवियर साइड इफ़ेक्ट में, जिसमें कि शरीर में सूजन हो जाती है या श्वास लेने में समस्या रहती है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स आती है, वेट लॉस होता है तेज़ी से, बॉडी का शरीर का वजन जो है तेज़ी से कम होता है। और लॉन्ग टर्म ड्यूरेशन की अगर हम बात करें तो आई प्रॉब्लम आ सकती है और सेक्सुअल जो डिज़ायर होती है व्यक्ति की वो उसकी कम हो सकती है, यानी उसकी जो संभोग करने की क्रिया है उसमें उसका मन नहीं लगेगा, वो उससे बचता हुआ फिरेगा। तो गाइज़ ये इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं सीवियर जो देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये जो मेडिकेशन होता है ये दो अलग अलग तरह से होता है। ये आप यहाँ देख रहे हैं कैल्सीट्रायल कैप्सूल्स के नाम से, साथ ही इसका जो दूसरा मेडिकेशन होता है वो कॉलीकैल्सीफेरोल के नाम से होता है। तो दोनों का डिफरेंस यही है कि ये फास्ट एक्टिंग मेडिसिन होती है कंपेयर then calciferol के कंपेयर में। तो ये गाइस क्या होता है कि जो कैल्सीफेरोल होता है विटामिन डी बॉडी में, वो स्किन से मैन्युफैक्चर होता है, मतलब स्किन से प्रोड्यूस होता है जब भी कोई सनलाइट वगैरह लेता है, जबकि कैल्सीट्रायल जो है किडनी से प्रोड्यूस होता है। तो दोनों ही मेडिसिन विटामिन डी देने का काम करते हैं, विटामिन डी की पूर्ति करते हैं। और साथ ही जब ये विटामिन डी या विटामिन D3 हमारी बॉडी से प्रोड्यूस नहीं हो पाता है तो उस कंडीशन में जो है इनका जो यूज़ है वो बाहर से हमें लेना होता है, चाहे वो टैबलेट की फॉर्म में हो या फिर कैप्सूल की फॉर्म में हो। तो गाइज़ ये था आज की इस वीडियो में मेडिकेशन bio D3 capsules के बारे में एक जानकारी वीडियो। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा, वीडियो अच्छा लगेगा और आप इस वीडियो से ज़रूर कुछ नया सीखोगे। तो गाइज़ वीडियो आपको कैसा लगा है आप कमेंट करके अपनी राय दे सकते हैं। साथ ही चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके UNIQ medicine परिवार का हिस्सा बने, वीडियो को लाइक करें और इसको सोशल मीडियाज़ जैसे कि फेसबुक है, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम पर शेयर करें ताकि ये हेल्पफुल जानकारी किसी और के भी काम आ सके। तो गाइज़ आज की वीडियो में इतना ही है, मिलेंगे आपसे एक नए मेडिकेशन के साथ एक नई वीडियो में। तब तक सेफ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।